हाई दोस्तों वेलकम टो माई योटूब चैनल फार्मिंग अपशब दोस्तों आज हम लोग जैनब गोट फार्म आए है जो के जैपूर में मौझूद है और यहाँ पर बेसिकली हम जानना चाहा है कि जो जैनब गोट फार्म में बकरों को कैसे रेडी किया जाता है क्या दिन से शाम तक के डाइड दी जाती है बेसिकली मेरे भी बकरे यहाँ पर थे और माशालला बहुत अच्छे तयार हुए थे अस्सलाम अलेकुम दोस्तों वेलकम टो माई यूटूब चैनल फार्मिंग अपशब दोस्तों आज हम लोग हफीज भाई के जो फार्म है गोट फार् पर आयते हैं और हम हफीज भाई से और उनके बतीजी से जो पूरा केरेट टेकिंग करते उनसे जानेंगे कि वह बकरों को क्या क्या खिलाते कैसे के इसे खिलाते हैं मेरे भी बकरे यहां पर पलाई पर है अफीज भाई पलाई पर भी बकरा रखते हैं वह सारी रीटेल उन यह जब नए में बखरे नहीं खाते तो गुड मिला के देते और जब खाने लग जाते तो गुड हटा देते खाल देते इसमें एक चीज में आपको बताना चाहूंगा जैसे मुझे भी थोड़ा एक्स्पिरेंस है खल जो है ना उसके अंदर प्रोटीन पर्सेंट बहुत होता है और प्रोटीन माशालला बख्रों को गुरोध देता है तो यह बख्रे आपको दिखाएंगे तो यह बख्रे आपको ठीक चलो बख्रे को डालते थोड़ा सा देख लेते बख्रे कैसे खाते हैं हां डालो डालो यह देखिए माशालला यह खल जो है यह यह सारी ट्रे में आ गई अल्ला सारे जानवर को बंद्द्री से बचाएंगे कितने शौक से खाय रहे हैं अच्छा वसी यह हमेशा डालते हो यह मिन्स एकाद दिन आड़ करके डेली डालते उसको यह सर्दी सर्दी खिला हो गया मैंस पूरा साल लेकिन माशालला बंद्री से बचाएं बहुत शांदर तरीके से खा रहे हैं माशालला देखे माशालला अल्ला इन सब जानवर को बंद्री से बचा हैं बहुत शौक से खा रहे हैं अब माशालला देखे जैनब गोट फाम में पहले उन्होंने दुफेर में वो खिलादी खल के ना और खल के बाद देखिए अभी घेऊं और घेऊं के अंदर क्या क्या मिश्रन आएगा वह पूरी आपको एक साथ चीजे बताते हैं अच्छा वसी भाई वह तो घेऊं आ गया अब यह क्या इसके अंदर यह चने की चुनी तो सिर्फ चने की चुनी या कु अब यह पूरा इसके अंदर मिक्स होगा अच्छा यह वसी में खल के खल खिलाते हो उसके फौरण बाद यह आप यह खिला देते हो गया जांद के खिला थोड़ा टाइम उसके पार सीए 10-5 मिनिट रुखने के बाद चीक है यह देखिए माशा अल्हा बक्रो को भी पता है कि अभी उनके लिए खाना आने वाला है तो माशालला देखी कितना बेचेन हो रही है यह देखिए माशालला खल अभी मेरे सामने डाली थी माशालला और सारे बकरों नो देखो खल खाली है और फी चूनी और यह घेहूं का जो मिश्रने माशालला देखी यह खाले है पूरी जानकारी लेंगे इं यह बक्रा भी हफीज भाई के पास माशालला मुंबई से पलाई पर है माशालला बदनाजरी से बच्चा है और दोस्तों मैं तो यह कहना चाहूंगा हफीज भाई के पास मेरे बक्रे है अभी रिसेंटली मैंने चार बक्रे सोल्डाउड भी किये यहां से फिर हमारे कुछ बक्रे और रखे वे क्योंकि अफीज भाई का दो जगा सेटप है एक तो यहां पर उनका सेटप है फार्म जेसा और एक घर पे भी रखते है बक्रे और नए हमारे बक्रे भी आएंगे इंशालला लेकिन मेरे बक्रे मुंबई म आये थे तो उसका रिजन होगा लेकिन यहां का जो नेचरल क्लाइमेट है जो हवा पानी है उसमें जो बक्रे तयार होते है तो उनकी बात ही अलग होती है यह इंशालला जो अभी खल और यह चूनी और जो घेंव अभी खा रहे ना यह मार्च में जो इनका ओईल जो है न यह उसका रिजल्ट दिखाएगा और बक्रे अलगी रुआप पर आके दिखाएंगे इंशालला अभी दोस्तों यह जैनब गोट फाम पर जो गवार के भूसों होते न वो खिलाने का टाइम अगया और माशालला देखें गवार का भूसा भी यह बहुत शौक से खाते है ब अच्छा वसी भाई मैं आपसे कुछ चीज जानना चाहूंगा जैसे आप अभी गवार का बूशा डाल रहे हो चीक है तो मैं यह पूशन चाहूंगा में को ना देखें बहुत साले जो बक्रे पालते हैं शौक में नया फार्म उपन करते हैं उनको पता नहीं होता कि बक्र करने के बाद तोड़ा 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 को पकाते हो और सिर्फ बाजरा पकाते हो उसके अंदर गूर या कुछ और तेल अच्छा तेल सरसो का डलते होंगे सरसो का तेल गूर या बाजरा गरम करके पका के सुभा यह आपने दे दिया फिर उसके बाद आप क्या खिलाते हो बुसा बुसा कौन सा डलते हैं फाट होके अग watts का बूसा डाल देते हैं Fangh ? ठीके माशाललह गवार के बूसे की बात बताऊगा के यह बकरों के लिए डाइजिचन के लिए बहुत अच्शह होता है और bakre की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छ ये उसको बुर्णा तो कि लिए इसे दूनी और ने विखोते हैं एक दम ड़े बहुते हैं पर फिर थोड़ा रेचेते हैं फिर चुब्नी और गेव मिलाकर चुब्नी और फिर तो बहुते हैं तो फिर अच्छा थोड़ा सा मैं समझ जाएंगा पहले तो आपने सुवह में बजरा डाल दिया बाजरे के बाद आपने असको बूचा डाल दिया गवार तो उसके बाद चूनी माशालला 5-6 बार बक्रों को जो यह घैस नहीं होती होगी माशालला अच्छा एक चीज़ पूछना चाहूंगा जैसे पलाई का रेट आप मेंको बता सकते हैं क्योंकि हो सकता है मेरा बकरा यहां पर पल रहा है यह भाई भी मंबई वाले है माशाला उनका भी कहते हैं अच्छे मांशालला आपसे बात करके बहुत अच्छा लगружा काम्याबी दे अच्छा वरकत क्या क्या खिलाया और बकरियों कैसे रेडी करें पलाई वो हफीज भाई करते हैं जैनब गूर्फार्म करता है इसलिए हमने information share कर दी रखना नहीं रखना यह तोटली आपके ओपर इसके लिए